Hello friend, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Branch ऐप्स में bank account kaise add कर सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। तो हम आ गए हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। उसके बाद आपको Branch एप्लीकेशन ओपन करना है। Branch एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको पिन ऐड करना है, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा Branch एप्लीकेशन है वो अनलॉक हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रोफाइल पे क्लिक करना है, सबसे लास्ट वाला आइकन पे, ठीक है। उसके बाद आपको फाइनेंस अकाउंट्स पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं bank account, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा bank account add है। तो मैं दूसरा bank account add करना चाहता हूँ, तो आपको ऐड bank account पे क्लिक करना है। ऐड bank account पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बैंक का नाम ऐड करना है, ठीक है, जो भी आपका बैंक का नाम है। यहाँ पे मैं बैंक सेलेक्ट करता हूँ एयरटेल पेमेंट बैंक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर ऐड करना है। आप यहाँ देख सकते हैं बैंक सेलेक्ट कर लिए हैं, उसके बाद bank account नंबर इसमें ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं bank account और बैंक नेम सारा चीज़ लिख दिए हैं। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको वर्किंग का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वेट करता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि आपका एयरटेल पेमेंट बैंक है वो ऐड हो गया है Branch एप्लीकेशन में। इस एप्लीकेशन में आपको नहीं तो आपका I F C code add करना है और नहीं आपका नाम लिखना है, सिर्फ आपका बैंक और बैंक का अकाउंट नंबर, ठीक है। तो इससे काम हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप Branch एप्लीकेशन में bank account add कर सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। तो दोस्तों, Branch संबंधित कोई भी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें या इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। तो चलिए दोस्तों।